जय हिंद दोस्तों, आज के इस video में हम time and work part two के कुछ क्वेश्चन solve करेंगे और वो क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन होंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं और वह उन्हें हम इस तरीके से सीखेंगे कि आपको उन क्वेश्चनों को दोबारा सीखने की जरूरत ना पड़े और ऐसे क्वेश्चन कभी भी कहीं भी देखो आप आसानी से solve कर सको। तो देखो पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। ए बी सी एक काम को बारह, पंद्रह व बीस दिनों में पूरा कर लेते हैं या कर सकते हैं, यानी कोई काम है वो अकेले ए को दिया जाएगा तो बारह दिन में करेगा, अकेले बी को दिया जाएगा तो पंद्रह दिन में करेगा, अकेले सी को दिया जाएगा तो बीस दिन में करेगा। ये इस सवाल का कहने का मतलब है। अब वो कह क्या रहा है सवाल में, तो तीनों मिलकर पूरा काम कितने दिनों में समाप्त कर लेंगे। तो अब यहाँ से हमें पहले तो क्या है कि काम क्या है वो पता होना चाहिए। अगर हम, मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया है पार्ट वन, उसमें मैंने दो तरह से बताया था, मैं एक ही तरह से बताऊँगा यहाँ, वो दूसरे वाले तरीके से नहीं बताऊँगा क्योंकि आप दो तरह से करोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो मैं यहाँ आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमें ये काम ए इतना टाइम ले रहा है, बी इतना टाइम ले रहा है, सी इतना टाइम ले रहा है, ये तो बता दिया, लेकिन हमें ये नहीं पता काम क्या है, काम कितना है। तो हमें कभी भी सवाल में कोई काम करने में जितना समय ले रहा हो उन समय से वो काम निकाल लेते हैं। जैसे मान लो ए कितने दिन ले रहा है बारह, बी कितने दिन ले रहा है पंद्रह और सी कितने दिन ले रहा है बीस। तो हम ऐसा काम मानते हैं कि इन तीनों से वो डिवाइड हो जाए और वो काम क्या होता है, इन तीनों का एलसीएम। अब देखो इन तीनों का एलसीएम तो आपको लेना आता होगा, नहीं है तो मैं बता देता हूँ कि सबसे पहले बड़ी संख्या को एलसीएम मान लेते हैं। मान लो बीस मान लिया, बीस में क्या तीन है इसके, पाँच तो है, पंद्रह के फैक्टर करें तो पंद्रह के फैक्टर होता है पांच गुणा तीन, तो पांच तो बीस में है, तीन नहीं है, तो बीस में तीन से गुणा कर देंगे साठ। तो क्या साठ बारह से भाग तो हो रहा है, हो रहा है, तो इसका एलसीएम हो गया साठ। मैंने ये साठ क्यों माना और ये साठ है क्या, क्योंकि ये देखो साठ है, इन तीनों का क्या है एलसीएम। मैंने ये काम मान लिया तीनों का, तो ये तीनों के लिए कॉमन है, तो कॉमन है तो ये अब मेरे पास काम आ गया। अब मैं यहाँ से इफिशियंसी निकालता जाऊँगा सबकी। देखो इफिशियंसी क्या होती होती है टोटल काम बट्टे काम करने में लगा समय। तो टोटल काम मेरे पास साठ यूनिट है, ये साठ क्या है यूनिट मान लो, और कुछ नहीं मान सकते, इसे यूनिट मान लेते हैं। साठ यूनिट काम है और मैं उसे करने में बारह दिन ले रहा हूं, तो मेरी इफिशियंसी क्या होगी पांच दिन, पांच दिन पर यूनिट। इफिशियंसी होगी पांच यूनिट पर दिन, पर एक दिन में। अब देखो ये बी है, साठ यूनिट काम करने में पंद्रह दिन ले रहा है, तो इसकी इफिशियंसी होगी चार, यानी चार यूनिट एक दिन में करेगा।
और सी इस साठ यूनिट काम को करने में बीस दिन ले रहा है तो इसकी इफिशियंसी क्या हो गई? तीन। अब हमें निकालना क्या था कि इस पूरे काम को कितने दिनों में समाप्त कर लेंगे, तीनों मिलके पूरे काम को कितने दिनों में समाप्त कर लेंगे। तो देखो इफिशियंसी बराबर होता है टोटल वर्क बटे टाइम। बस इतना ध्यान रखना है, ये ध्यान भी नहीं रखना है आपको, ऐसे याद रखो कि कोई बंदा 10 किलोमीटर दो दो घंटे में दौड़ता है तो उसकी इफिशियंसी क्या हो गई, 10 किलोमीटर हो गया तो उसका आ, मतलब टोटल वर्क, और दो घंटे हो गए उसका टाइम, एफिशिएंसी क्या हो गई उसकी पाँच किलोमीटर। तो यहाँ से हम याद रख सकते हैं। तो टोटल वर्क हमारे पास कितना है, यहाँ से निकालना क्या है हमें, टाइम। तो देखो टाइम के बराबर क्या हो जाएगा टोटल, मैं ये अभी पहला क्वेश्चन है इसीलिए बता रहा हूँ, टोटल वर्क बटे एफिशिएंसी। तो टोटल काम कितना है हमारे पास, साठ यूनिट, और एफिशिएंसी कितनी है, देखो तीनों की, तीनों को मिलके करना है तो तीनों की एफिशिएंसी लेंगे, पांच और चार नौ और तीन बारह, बारह से ये पांच बार कट गए, तीनों मिलके उसे कितने दिनों में खत्म कर देंगे, पांच। तो मुझे उम्मीद है कि ये सवाल आपको पूरी तरह समझ में आया होगा। अब देखो मैं एक ऐसा ही क्वेश्चन लेता हूं जिससे आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर होगा। किसी भी सवाल में हमें बस इफिशियंसी निकालनी है, क्या निकालनी है, इफिशियंसी। देखो ए किसी काम को करने में बीस दिन, बी पांच दिन लेता है, यानी ए किसी काम को करने में बीस दिन ले रहा है, मान लो ए कितने ले रहा है बीस दिन और बी ले रहा है मात्र पांच दिन। तो हम दोनों के हमें ये तो पता है कि दिन इतने लग रहे हैं, लेकिन टोटल काम क्या है ये कैसा पता करेंगे। तो देखो टोटल काम के लिए हम इन दोनों का क्या ले लेते थे, एलसीएम। तो मैंने मान लिया टोटल बीस एलसीएम आएगा, तो ए की इफिशियंसी हो गई एक और बी की इफिशियंसी हो गई चार, यानी टोटल काम में टाइम से भाग देते हैं वो इफिशियंसी आती है। तो इसकी एक हो गई और इसकी चार हो गई। अब ये क्या कह रहा है, यदि सी को कार्य करने में उतना समय लगता है जितना ए और बी को मिलकर साथ कार्य करने में लगता है। देखो अब ये बताओ ए और बी दोनों को मिलकर कार्य करने में कितना समय लगेगा, तो टोटल काम बट्टे उनकी टोटल एफिशिएंसी, तो बीस बटे पांच, यानी कितने दिन लग गए, चार दिन। यही तो था, टोटल काम बटे एफिशिएंसी कर लेते हैं तो क्या आ जाता है, टाइम, चार दिन। तो ये कह रहा है कि सी को कार्य करने में उतना समय लगता है जितना ए प्लस बी को साथ मिलकर कार्य करने में लगता है। तो ए प्लस बी को कार्य करने में कितने दिन लगे, चार, तो सी को भी कितने दिन लगेंगे, चार। जब सी को चार दिन लग रहे हैं तो इसकी एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, पाँच। कितनी हो जाएगी? पाँच। तो अब वो कह रहा है कि तीनों मिलके उस काम को कितने दिन में समाप्त कर लेंगे? देखो तीनों के लिए हमारे पास काम कितना है? बीस यूनिट। और तीनों के लिए एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? दस। पाँच, चार, नौ और एक, दस। तो तीनों मिलके करेंगे तो कितने दिनों में खत्म कर देंगे? दो दिनों में। एक और चीज यहाँ देखो, ए और बी को मिलके काम करने में कितने दिन लग रहे थे? चार। दोनों की इफिशियंसी कितनी थी? पाँच। सी को भी चार दिन लगेंगे जैसे सवाल में कह रहा है, तो सी को चार दिन लगने के लिए भी कितनी इफिशियंसी चाहिए? पाँच। तो यहाँ से एक बात ये और हो गई कि सी की भी इफिशियंसी पाँच हो गई। आप दूसरे तरीके से सोचेंगे, नहीं सोच रहे हैं तो कुछ भी मत करो। सी को कितने दिन लगे? चार दिन। कितने दिन लगे? चार। और चार दिन लग रहे हैं और यू काम कितने यूनिट है? बीस यूनिट। तो इफिशियंसी कितनी हो गई? पाँच। अब वो कह रहा है कि टोटल तीनों को मिलके कितना काम, कितने दिन लग जाएंगे? तो टोटल काम हमारे पास अभी भी बीस यूनिट है, तीनों की इफिशियंसी जुड़ जाएगी क्योंकि तीनों मिलके कर रहे हैं, तो कितने दिन लगेंगे? दो। तो ये इसका आंसर हो गया ए। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद।